हाँ जी, नमस्कार प्यारे साथियों, सभी बच्चों को सुप्रभात मेरी तरफ से, प्रतिज्ञा परिवार की तरफ से मैं राहुल सोगन। आज आप सभी लोगों के लिए बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। जी हाँ, आपको इंतजार था, कल शाम से ये खबर उड़ती उड़ती आ रही थी, उड़ी उड़ी एक खबर आई है, है ना। वो ब्याह की खबर तो नहीं आई है, लेकिन बीएसटीसी वाले बच्चों के लिए एक थोड़ी सी बड़ी अपडेट है। सरकार ने यहाँ पे भी, डिपार्टमेंट ने थोड़ा सा अपना फायदा देखा है, बच्चों के हित में काम नहीं किया है। जी हाँ बिल्कुल, आप लोगों ने जो है पीछे से सही देख रहे हो कि अब नहीं होगा अप्वर्ड मूवमेंट। क्या अब अप्वर्ड मूवमेंट वाकई में नहीं होगा? क्या सूचनाएं ऐसी आए जा रही है? सुबह से बच्चों के मेरे पास कॉल भी आ रहे थे, शाम को भी बच्चों ने कॉल किया था कि सर क्या सच में हमारा अप्वर्ड मूवमेंट नहीं होगा अब, या फिर देखो मैंने एक लाइन और लिखी है, जिनका नहीं हुआ उन्हें भी देखना है, तो उनके लिए भी स्पेशल है। उससे बड़ी ज्यादा महत्वपूर्ण जो बात है वो ये है कि अब नहीं आएगी सेकंड लिस्ट। क्या वाकई में सेकंड लिस्ट नहीं आने वाली है? तो इसी बात पे जो है अपन बात करने वाले हैं। देखिएगा अब बच्चों, सबसे पहला जो सवाल है आप लोगों का कि अप्वर्ड मूवमेंट क्या सर वाकई में नहीं होगा? देखिए अप्वर्ड मूवमेंट तो होगा, लेकिन नए नियम आ चुके हैं, कुछ नए तरीकों से होगा, ठीक है। नया होने वाला है, नया नियम आया है, तो नए नियम के अंदर क्या क्या बातें हुई उनके ऊपर करते हैं। तीनों पॉइंटों पर मैं बात करूंगा, अंत तक आप लोगों को देखना है, तीनों के तीनों पॉइंट्स को आप क्लियर कर पाओगे और सबके लिए महत्वपूर्ण है। देखिएगा, जुड़ना तो मैं लाइव चाहता था, पर सुबह सुबह मुझे लगा बच्चों के साथ में लाइव जुड़ना, अभी उठे होंगे ए, मेरे गुलगुले, और उनको इस तरह की सूचनाएं देना लाइव सुबह सुबह एक बार उनको आराम करने देते हैं, इसलिए मैं लाइव नहीं जुड़ा। देखो अपना पहला प्रश्न क्या है कि सर क्या अप्वर्ड मूवमेंट नहीं होगा? होगा, अप्वर्ड मूवमेंट होगा, बिल्कुल ध्यान रखिए। कुछ नए नियम आए हैं, लेकिन नियम पूरी तरीके से बदल गए, काफी बच्चों का नहीं होगा। नहीं कैसे होगा सर? अरे भैया उन बच्चों का नहीं होगा जिन्होंने जो है आपके तेरह हजार पांच सौ पचपन रुपए का, कितना, तेरह हजार पांच सौ पचपन का चालान नहीं कटवाया ना, चालान नहीं कटवाया है, चालान उनका नहीं होगा। यानी आपको जो कॉलेज मिली है ना, अप्वर्ड मूवमेंट होता किनका है भैया? अप्वर्ड मूवमेंट उनका होता है जिनको कॉलेज मिल जाती है, लेकिन फिर कॉलेज पसंद नहीं आती, वो कॉलेज चेंज करना चाहते हैं, उनका होता है। इन्होंने कहा अब केवल कॉलेज मिलने से कुछ नहीं होगा, आपको पहले जाकर तेरह हजार पांच सौ पचपन का चालान कटवाना होगा, तब ही आपका अप्वर्ड मूवमेंट जो है होगा। तो मतलब आपको अब पहले तेरह हजार पांच सौ पचपन रुपए देने होंगे। इससे पहले ऐसा नहीं होता था। इससे पहले आपको कॉलेज पसंद नहीं आई है तो आप जो है रीचॉइस का फॉर्म भर सकते थे, अप्वर्ड मूवमेंट का फॉर्म भर सकते थे, लेकिन इस बार नहीं भरा जा रहा है। इन्होंने कहा पहले चालान कटवाओ। केवल वही अभ्यर्थी जिन्होंने आवंटित अध्यापक शिक्षण संस्थान में सफलतापूर्वक रिपोर्टिंग कर दी, वह अपनी प्रोविजनल प्रवेश स्लिप पोर्टल से प्राप्त कर लिया अप्वर्ड मूवमेंट हेतु पात्र है। अब केवल चालान से ही आपका काम नहीं चलने वाला। चालान के अलावा आपको क्या करना पड़ेगा भैया? चालान के अलावा जो है आपको जो है कॉलेज जाके आना पड़ेगा। कॉलेज के अंदर रिपोर्टिंग भी जरूरी है। यानी एक बार तो आपको जो कॉलेज मिला है वहां पे जाना है और उस कॉलेज के अंदर जाके आपको अपवर्ड आपको जो है रिपोर्टिंग करनी है, अपना एडमिशन लेना है। उसके बाद में ही आप जो है रीअप्लाइंग कर सकते हो अप्वर्ड मूवमेंट के लिए। इसके अलावा देखिए दूसरा पॉइंट इनका महत्वपूर्ण था, अभ्यर्थी द्वारा समय अवधि में पोर्टल पर उपलब्ध अप्वर्ड मूवमेंट के लिंक पर जाकर अप्वर्ड मूवमेंट हेतु ऑनलाइन आवेदन करना है। अब रिपोर्टिंग करने के लिए आपको जो समय दिया गया है ना, तय समय, तय समय के मैंने सारा जो डिटेल है वो आपको टेलीग्राम पे दे रखी है, कब से कब तक है, टेलीग्राम पे जाके देख लेना, ठीक है। अभी टेलीग्राम चैनल भी आगे बता दूंगा, वहां से देख लेना, सारी डिटेल है। तो आपको समय से पहले लिंक पे जाके जो है आपका अप्वर्ड मूवमेंट करवाना है। ऐसे अभ्यर्थी जिनको उनके द्वारा चुने गए प्रथम अध्यापक शिक्षण संस्थान में ही प्रवेश मिला है तब अप्वर्ड मूवमेंट के पात्र नहीं है। भैया इनका कहने का मतलब है, कई बच्चे कह रहे हैं सर मेरे को पहली चॉइस मिली है और अब भी अप्वर्ड मूवमेंट, अरे अब कहाँ अपवर्ड कराएगा तू, दिमाग खराब हो गया है आप लोगों का। अरे भैया आपको जो पहली चॉइस थी, आपकी पसंदीदा चीज आपको मिल गई है, अब और क्या पसंद आएगा, क्या और क्या पसंद आएगा, इसलिए आप नहीं करवा सकते हो। ध्यान रखिएगा ये विद्यार्थी नहीं करवा सकते हैं। जिन अभ्यर्थियों ने केवल एनीवेयर राजस्थान किया है या किसी भी शिक्षण संस्थान अथवा जिले का चुनाव नहीं किया है तो वो अप्वर्ड मूवमेंट के पात्र नहीं है। इनका कहने का मतलब है ऐसे कई बच्चे थे जिन्होंने ऑल राजस्थान ही किया, उसके अलावा एक कॉलेज का नाम तक नहीं भरा, तो उनको भी नहीं होने वाला है। एनी राजस्थान वालों का होगा, लेकिन यदि आपने उससे पहले कॉलेज फिल करी है ना दस पंद्रह, बाद में एनीवेयर राजस्थान किया है, ऑल राजस्थान किया है, तब आपका जो है अप्वर्ड मूवमेंट होगा। यदि आपने सीधा ही ऑल राजस्थान किया, कोई कॉलेज नहीं भरी है, तो आपका नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा अप्वर्ड मूवमेंट हेतु अभ्यर्थी द्वारा काउंसलिंग के चुने गए अध्यापक शिक्षण संस्थान अथवा चुने गए जिले के अध्यापक शिक्षण संस्थानों पर विचार किया जाएगा, एनीवेयर इन राजस्थान पर विचार नहीं किया जाएगा। कोई कहे कि सर आपने एने जो है ऑल राजस्थान किया था मैंने, लेकिन मेरी चुनी हुई में से ही मिली है, तो भैया चुनी हुई में से ही मिलेगी। अप्वर्ड मूवमेंट का मतलब है आपकी चुनी हुई में से देना। आपने जो first list, second list, first second third number पे भरा था ना, स्टार्टिंग से शुरू होता है इसमें सब कुछ, तो वहीं से आपका स्टार्ट किया जाएगा। आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड से ही जो है ये काम किया जाएगा, तो आपको ऑल राजस्थान नहीं मिलेगा, आपकी भरी हुई में से मिलेगी। अप्वर्ड मूवमेंट के उपरांत आवंटित अध्यापक शिक्षण संस्थान की व्यक्तिगत रिपोर्ट करवाना अनिवार्य है। व्यक्तिगत रिपोर्ट नहीं करने की स्थिति में अभ्यर्थी का प्रवेश निरस्त कर दिया जाएगा। अभ्यर्थी को नवीन आवंटित शिक्षण संस्थान में पुनः व्यक्तिगत रिपोर्ट करनी होगी। अब कई बच्चे सोच रहे हैं दूर आया है तो किसी और को भेज देंगे, पहले वाली में तो रिपोर्टिंग करा के आ जाएगा। नहीं, बच्चे को खुद को साथ में जाना है, व्यक्तिगत रूप से आपको जाना है और वहीं पर जाके आपको रिपोर्टिंग करानी है। पुनः नई कॉलेज मिलती है तो वहां पे भी जाके आपको रिपोर्टिंग करवानी है, इस बात का ध्यान रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। अप्वर्ड मूवमेंट के उपरांत नया अध्यापक शिक्षण संस्थान आवंटित नहीं होने की स्थिति में आपका पूर्ण आवंटित का पैसा आपको वापस उसके अंदर ही रहेगा। क्या आपका पैसा आपको नहीं मिलेगा? क्या पैसा आपको वापस नहीं मिलेगा, लेकिन आपकी जो कॉलेज है ना, आपकी जो कॉलेज है जिसमें आपने तेरह हजार पांच सौ पचपन रुपए जमा कराए थे सबसे पहले, आपको जो फर्स्ट टाइम अलॉट हुई थी वो आपकी वैसे की वैसी ही रहेगी, आपको वहां पे पैसा नहीं देना पड़ेगा। यदि अपवर्ड में मिल भी जाता है कॉलेज तो आपको नया पैसा नहीं देना पड़ेगा, आपको ये तेरह हजार पांच सौ पचपन नए नहीं भरने पड़ेंगे, वो पुराने वालों से ही जो है काम चल जाएगा। अब ये नियम लेके क्यों आई दरअसल गवर्नमेंट इस बार की, पहले व्यक्तिगत रिपोर्टिंग करो, तो भैया इससे क्या ना कई बच्चे करवाते ही नहीं थे, गवर्नमेंट को नुकसान होता था, इस वजह से ये नियम आया।
अब देखो मेनली इन बच्चों की बात हो गई है। बात करें सेकंड लिस्ट की कि सर सेकंड लिस्ट वालों का तो कुछ बोल दो, बड़ी आपत्ति दिखा रहे हैं। तो सेकंड लिस्ट वालों का भैया यह है आपकी काउंसलिंग नहीं करवाई जाएगी। क्या काउंसलिंग जो है आपकी नहीं होगी, ध्यान रखिएगा। अभी तक जितनी भी सूचनाएं आई हैं उसके अकॉर्डिंग तो यही है कि आपकी काउंसलिंग नहीं करवाई जाएगी। यदि काउंसलिंग करवाई जाती है तो फिर भी आप लोगों के बहुत कम चांस बनते हैं। 1800 कितनी थी, अठारह सौ तिरपन I think अठारह सौ तिरपन सीटें थी। तो झूठी उम्मीद में मत बैठो भैया, क्या मेरा तो यही कहना है, झूठी उम्मीद में मत बैठो और तैयारी स्टार्ट कर दो। जो भी इंफॉर्मेशन है वो मैं टेलीग्राम पे डाल देता हूँ, आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाना। टेलीग्राम चैनल का क्या नाम है सर, ये रहा आपका टेलीग्राम चैनल Pratigya Classes Jodhpur, इसे जाके ज्वाइन कर लेना। आप लोगों के लिए जो है सब कुछ सारी की सारी बीएसटीसी से रिलेटेड या राजस्थान की किसी भी परीक्षा से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होती है, वीडियो बनाने में मुझे दो चार घंटे लेट हो जाता हूँ, दो चार क्या कभी कभी तो एक दो दिन लेट हो जाता हूँ। आज जैसे एक दिन पहले ही सूचना आ गई थी। तो ये सारी चीजें है ना आपको टेलीग्राम पे ही मिलेगी, टेलीग्राम ज्वाइन करना, ठीक है, जरूर से जरूर। इसके अलावा जो बच्चे फ्री में चाहते हैं, क्या फ्री में कुछ प्राप्त करना चाहते हैं, तो भैया आपको फ्री में हमारे ऐप पर, क्या हमारा ऐप है Pratigya Classes Jodhpur, वहां पे फ्री में आपको नोट्स मिल रहे हैं। क्या राजस्थान पुलिस के, सीईटी के, राजस्थान के तमाम एग्जामों के नोट्स मिल रहे हैं। जी हाँ बिल्कुल आपको फ्री में नोट्स मिल रहे हैं। साथ ही में स्कैन करो और यहाँ से प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा सीईटी के भी सब कुछ फ्री है भैया। क्या सीईटी के नोट्स फ्री है आप लोगों के लिए? क्या सीईटी के जो नोट्स है वो आप लोगों के लिए फ्री है, एकदम मुफ्त है। Previous years question series wise आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो इस क्यूआर कोड को स्कैन करके। क्यूआर कोड मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ भैया, क्या क्यूआर कोड मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, लो क्यूआर कोड स्कैन करो। उसके बाद में आगे देखो, फिर सीईटी का जो कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, 12 अगस्त से हमारे बैच स्टार्ट हो रहे हैं। कितने? 12 अगस्त से, और ये अंतिम बैच होगा। क्या अंतिम बैच होगा? इसी के अंदर हम आपको महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चीजों की तैयारी करवा देंगे, जो आपकी सिलेक्शन, क्या जो आपको सिलेक्शन दिला सके। ध्यान रखिएगा, रिकॉर्डेड और लाइव फ्रॉम क्लासरूम दोनों क्लास है इसमें। अगला देखिएगा, अगला क्या है, अगला जो बच्चे रीट की तैयारी करना चाहते हैं बीएसटीसी के अंदर हो गया, उनके लिए महत्वपूर्ण है भैया। रीट के नए बैच प्रारंभ हो चुके हैं, आपके अगस्त माह के अंदर ही आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा रीट का, ध्यान रखिएगा रीट का नोटिफिकेशन आपका अगस्त माह में आ जाएगा, तो तैयारी करना प्रारंभ करो। मैं ज्यादा प्रचार नहीं करूंगा अपना, ठीक है। अगली यदि मैं बात करूं तो आप लोगों के लिए लैब की क्लासेस, जी हाँ बिल्कुल लैब असिस्टेंट की क्लासें अभी फ्री में मिल रही है आप लोगों को, बाद में हो सकता है पेड हो जाए, लेकिन अभी मैं एकदम मुफ्त दे रहा हूं आपको ज्योग्राफी की क्लासेज, लैब असिस्टेंट के नए सिरे से सब कुछ नया तैयार कर रहे हैं। तो आप लोग जाइए हमारे यूट्यूब चैनल Pratigya Classes Jodhpur को जो है सब्सक्राइब कर लो, जिसपे आप देख रहे हो ना, और रोजाना हम शाम को जो है 7 बजे लाइव आते हैं और लाइव बातें करते हैं। देखो सीईटी की तैयारी के लिए हम लोगों ने एक श्रृंखला तैयार की है, 30 दिन में सीईटी, क्या 30 दिन में सीईटी तैयार करवा रहे हैं आपको। जो है शाम को 4 बजे, रोजाना 4 बजे जो है 4 पीएम आपको क्या मिल जाती है भैया, आपको रीजनिंग की क्लास मिल जाती है, ठीक है।
रीजनिंग की। इसके अलावा आपको जो है शाम को जीके की क्लास मिलेगी रोजाना आठ बजे। कितने? आठ बजे जो है आपको नया जीके मिल जाता है, ध्यान रखिएगा। सुबह सुबह आप लोगों के जो है सात बजे रोजाना कौन सा सब्जेक्ट मिल जाएगा? सुबह सात बजे सात ए एम जो है आप लोगों को रोजाना हिंदी मिल जाएगी। भैया क्या मिल जाएगी? हिंदी विषय आपको पढ़ा रहे हैं, एकदम मुफ्त पढ़ा रहे हैं, एमसीक्यू सोल्व करा रहे हैं, तो आप लोगों को जुड़ना है, सीईटी को बेहतर बनाना है। ठीक है विद्यार्थियों, जो महत्वपूर्ण सूचना थी वो मैंने आप लोगों को दे दिया। उम्मीद है आप लोग स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी को बरकरार रखेंगे। जैसे आगे मुझे कोई सूचना मिलती है मैं आप लोगों को जरूर दूंगा। बाय, जय हिंद, जय भारत साथियों।